नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान पुलिस एग्जाम के लिए राजस्थान सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट 45 क्वेश्चनों के बारे में। तो वीडियो को अंतिम समय तक ध्यानपूर्वक देखिए और अंत में आपसे एक जीके का क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, जिसका जवाब भी आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में देना होगा। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे निवेदन रहेगा कि आपने अभी तक YouTube channel GK help with JRB को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन बना हुआ है इसे भी प्रेस कर दे, ताकि जब भी हम न्यू वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान में गुलाबी रंग का ग्रेनाइट कहाँ पाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये जो गुलाबी रंग है मित्रों, इस प्रकार का जो ग्रेनाइट पाया जाता है वो पाया जाता है जालोर में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों यहाँ पर आपको फैक्ट बता देता हूँ, ये जो जालोर है इसे ग्रेनाइट सिटी के नाम से भी जाना जाता है। ये जालोर का उपनाम है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि किसका उपनाम है ग्रेनाइट सिटी। और जालोर में गोलाकार या गुंबदाकार ग्रेनाइट की पहाड़ियाँ भी पाई जाती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वनमंडल कौन सा है? बताइए दोस्तों, ये जो सबसे बड़ा वनमंडल है वो है जोधपुर वनमंडल। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अपना राज्य राजस्थान 12 वन मंडलों में विभाजित किया गया है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि राजस्थान में कुल कितने वन मंडल है, तो आपको याद रखना है 12 वन मंडल और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन मंडल है जोधपुर। चलिए अगला क्वेश्चन है, गागरोन का किला आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर स्थित है, इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है? बताइए दोस्तों। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गागरोन का दुर्ग किन नदियों के संगम पर स्थित है, तो याद रखना आहू और काली सिंध इन नदियों के संगम पर स्थित है। इसी के कारण इस गागरोन के दुर्ग को कहते हैं जल दुर्ग का सबसे अच्छा उदाहरण है। क्या कहते हैं? जल दुर्ग का सबसे बढ़िया उदाहरण है गागरोन का दुर्ग। और ये दोस्तों राजस्थान के झालावाड़ जिले में स्थित है। किस जिले में स्थित है? झालावाड़ जिले में स्थित है। अभी दोस्तों इसका अन्य नाम बताना है, तो इसका अन्य नाम है दुलरगढ़। क्या है? दुलरगढ़, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। इसी का अन्य नाम है डोडगढ़, ये याद रखना डोडगढ़ एग्जाम में पूछा गया है। डोडगढ़, दुलरगढ़, या दोस्तों इसे औदुक दुर्ग भी कहते हैं। और दोस्तों महमूद खिलजी प्रथम ने इसको नाम दिया था मुस्तफ़ाबाद। मुस्तफ़ाबाद गागरोन दुर्ग का नाम है जो महमूद खिलजी प्रथम के द्वारा दिया गया था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि गागरोन के किले में मीठे शाह की दरगाह है, तो बताओ मीर सैयद हुसैन की दरगाह किस किले में स्थित है? तो दोस्तों याद रखना जो मीठे शाह की दरगाह है ये गागरोन के दुर्ग में स्थित है और जो मीर सैयद हुसैन की दरगाह है ये स्थित है तारागढ़ दुर्ग। ये तारागढ़ दुर्ग कौन सा है? अजमेर वाला है। आपको याद रखना है तारागढ़ के दो दुर्ग है, एक तो अजमेर में स्थित है और दूसरा कहाँ पर स्थित है? बूंदी में स्थित है। ये आपको ध्यान रखना है। ये जो तारागढ़ का दुर्ग है इसी का अन्य नाम है अजय मेरू दुर्ग। गढ़ बिठली पहाड़ी पर स्थित होने के कारण इसे गढ़ बिठली दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। ये जो राजस्थान का जिब्राल्टर है ये तारागढ़ दुर्ग को ही कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, central arid zone research institute कहाँ पर स्थित है? बताइए दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये जो काजरी है दोस्तों इसी का फुल फॉर्म है central arid zone research institute और ये स्थित है जोधपुर में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये दोस्तों जो काजरी है इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो आफरी है ये कहाँ पर स्थित है? AFRI arid forest research institute, ये दोस्तों जोधपुर में स्थित है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रथम बार पशु गणना कब की गई थी? बताइए दोस्तों, राजस्थान में प्रथम बार जो पशु गणना की गई थी वो की गई थी 1919-20 ईस्वी में। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। अभी दोस्तों जो प्रेजेंट टाइम में जो जनगणना है वो है बीसवीं जनगणना, बीसवीं जनगणना हुई थी। ये जो बीसवीं जनगणना है इसी के अनुसार राजस्थान में जो पशुओं की जनसंख्या है वो कितनी है? पाँच सौ सतहत्तर, यानी कि पाँच करोड़ सतहत्तर लाख तीस हजार समथिंग जनसंख्या है। और जो जनगणना है पशुओं की, राजस्थान में जो पशु गणना होती है इसमें बारह प्रकार के पशुओं की जनगणना की जाती है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में वर्तमान में पशुओं की कुल कितनी संख्या है? तो पशुओं की जो जनसंख्या है यानी कि पाँच सौ सतहत्तर पॉइंट तीन लाख। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत की कुल गायों का कितना प्रतिशत गाय राजस्थान में पाई जाती है? बताइए दोस्तों, जो भारत की कुल गायें हैं इनका कितना प्रतिशत गाय राजस्थान में पाई जाती है?
तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है, आठ प्रतिशत जो गाय है वो राजस्थान में पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राठी गोवंश प्रजनन केंद्र कहां पर स्थित है? राठी गोवंश प्रजनन केंद्र कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है नोहर हनुमानगढ़ में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूँ। ये जो राठी गाय है मित्रों, राठी गाय इसे कहते हैं राजस्थान की कामधेनु। क्या कहते हैं? राजस्थान की कामधेनु। पशुओं में बात करें तो राजस्थान की कामधेनु कहते हैं राठी गाय को। बात करें नदियों में तो जो दोस्तों चंबल नदी है इसे कहते हैं राजस्थान की कामधेनु। तो याद आपको ये रखना है। ये राठी गाय है मित्रों, ये कहाँ पर पाई जाती है? गंगानगर, बीकानेर और जैसलमेर, इन जिलों में पाई जाती है। सॉरी दोस्तों, गंगानगर, बीकानेर और हनुमानगढ़ जिलों में पाई जाती है। और ये सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल है। चलिए दसवां क्वेश्चन है कि राज्य में कृत्रिम रेशम उद्योग के प्रमुख केंद्र है। जो कृत्रिम प्रकार का रेशम है इसका जो उद्योग है, इनके जो प्रमुख केंद्र है वो है मित्रों कोटा और उदयपुर। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है तो आपको याद रखना है कोटा और उदयपुर में कृत्रिम रेशम उद्योग के प्रमुख केंद्र स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मछली नृत्य किस जनजाति का नृत्य है? बताइए दोस्तों, ये जो मछली नृत्य है ये कंजर जनजाति का नृत्य है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मालानी किस गायक की नस्ल का अन्य नाम है? बताइए दोस्तों, ये जो मालानी है किस गायक की नस्ल का अन्य नाम है? तो इसका सी ऑप्शन राइट हो जाए, थार पारकर जो गाय की नस्ल है इसी का अन्य नाम है मालानी। क्यों दोस्तों इसका मालानी नाम पड़ा? इसका जो मूल स्थान है थारपारकर गायकर का, सॉरी दोस्तों, जो थारपारकर गाय है इसका जो मूल स्थान है वो है बाड़मेर का मालानी गांव, इसलिए इसी का नाम है मालानी। और ये मित्रों जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर इन जिलों में पाई जाती है। ये जो राठी गाय हैं जो राजस्थान की कामधेनु है, इसके पश्चात जो सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल है वो है थार पारकर। ये आपको याद है रखना है। अगला क्वेश्चन है, भरतपुर, करौली और धौलपुर क्षेत्र किस प्राचीन नाम से जाना जाता था? बताइए दोस्तों, भरतपुर, करौली और धौलपुर का जो क्षेत्र है यह प्राचीन समय में सूरसेन जनपद के नाम से जाना जाता था। सूरसेन जो महाजनपद है इसके नाम से जाना जाता था। और ये जो सूरसेन महाजनपद है और इसकी जो राजधानी है वो है मथुरा। ये आपको ध्यान रखना है, सूरसेन महाजनपद की राजधानी क्या है? मथुरा है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रतापगढ़ जिले का गठन कब हुआ था? बहुत ही आसान क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। राजस्थान का जो तैंतीसवां जिला है वो है प्रतापगढ़ जिला। कौन सा? प्रतापगढ़ जिला। इसका गठन हुआ था 2008 ईस्वी में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। एक्यूरेट डेट आपको याद रखनी है 26 जनवरी 2008 में प्रतापगढ़ जिले का गठन परमेश चंद्र कमेटी की सिफारिश पर किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि सत्रहवीं शताब्दी की रचना राज प्रशस्ति महाकाव्य के रचयिता है। ये जो सत्रहवीं शताब्दी की रचना है राज प्रशस्ति महाकाव्य, इसके रचयिता कौन है? रणछोड़ भट्ट है। कौन है? रणछोड़ भट्ट है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, काजरी के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित बकरी की बिना सींग वाली नस्ल कौन सी है? बताइए दोस्तों। बकरी की बिना सींग वाली नस्ल है मित्रों शेखावाटी। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये जो काजरी है दोस्तों, इसका जो मुख्यालय है वो जोधपुर में स्थित है। Central arid zone research institute इसकी फुल फॉर्म है। उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये जो बकरी की बिना सींग वाली नस्ल है वो शेखावाटी है। दोस्तों बकरी से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो मैं आपको यहाँ पर याद करवा रहा हूँ। सबसे पहले आपको याद रखना है, बकरी वंश की दृष्टि से हमारा राज्य राजस्थान है, ये प्रथम स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? प्रथम स्थान पर है। ये जो बकरी है इसे कहते हैं गरीब की गाय। गरीब की गाय किसको कहा जाता है? बकरी को कहा जाता है। यह क्वेश्चन प्री बीएसटीसी एग्जाम में पूछा गया है। रेगिस्तान का चलता फिरता फ्रीज भी कहा जाता है। जो बकरी है मित्रों, इसके मांस को कहते हैं चेवन। यह क्वेश्चन भी पूछा गया जेल प्रहरी एग्जाम में, चेवन बकरी के मांस को कहा जाता है। और एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना अविका नगर टोंक में स्थित है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान। और बात करें राजस्थान में जो सर्वाधिक बकरियां हैं वो किस जिले में है? तो सर्वाधिक बकरियां मित्रों बाड़मेर जिले में। किस जिले में? बाड़मेर जिले में। और न्यूनतम जो बकरियां हैं वो है मित्रों धौलपुर जिले में। और हमारा राज्य राजस्थान, यहाँ पर दो करोड़ सत्रह लाख के समथिंग बकरियां पाई जाती हैं। बकरियां की जो महत्वपूर्ण रस नस्लें हैं वो आपको याद होनी चाहिए। शेखावाटी, लोही, पर्वतसरी, जखराना। जखराना दोस्तों गांव है अलवर में, और यहाँ की जो बकरी की नस्ल है वो है जखराना, इसे अलवरी भी कहा जाता है। जमुनापरी, बर्बरी, दोस्तों पहाड़ी बकरी के नाम से जानी जाती है बर्बरी। इसके जो कान होते हैं ये खड़े रहते हैं सींग की तरह।
और सिरोही मारवाड़ी ये बकरियों की नस्लें हैं। तो इस क्वेश्चन का तो ए ऑप्शन राइट है और ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि शारदा एक्ट के प्रणेता थे। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, राय बहादुर हरविलास शारदा, इसका डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मेला लूणी नदी के किनारे बढ़ता है? बताइए दोस्तों, इनमें से कौन सा मेला है जो लूणी नदी के किनारे बढ़ता है? तो दोस्तों ये जो मल्लीनाथ पशु मेला है ये लूणी नदी के किनारे बढ़ता है। मल्लीनाथ पशु मेला तिलवाड़ा बाड़मेर में आयोजित होता है, ये भी आपको याद रखना है, तिलवाड़ा बाड़मेर में। चलिए अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य के दक्षिणी और उत्तरी छोर के मध्य अक्षांशीय विस्तार कितना है? बताइए दोस्तों, राजस्थान राज्य का जो दक्षिणी और उत्तरी छोर है इनके मध्य अक्षांशीय विस्तार कितने हैं? तो दोस्तों इनके मध्य जो अक्षांशीय विस्तार है वो है सात डिग्री नौ मिनट का। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश तक इनका जो मध्य का अंतर है वो है सात डिग्री नौ मिनट। तो ये पूछा गया यहाँ पर अक्षांशीय विस्तार पूछा गया, तो इसका सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। अगर पूछा जाए कि देशांतरीय विस्तार कितने हैं तो याद रखना जो उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर तक, तो ये जो देशांतरीय विस्तार है वो कितना है? आठ डिग्री सैंतालीस मिनट, आठ डिग्री सैंतालीस मिनट। तो ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको याद है होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि राज्य की कौन सी विधानसभा के समय अवधि बढ़ाकर पाँच वर्ष से अधिक की गई थी? ये जो पांचवी विधानसभा है मित्रों, इस समय विधानसभा को समय अवधि बढ़ाई गई थी और पाँच वर्ष से ज़्यादा की गई थी। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि संत जाम्भोजी का जन्म नागौर जिले के किस गांव में हुआ था? तो संत जाम्भोजी का जन्म है नागौर जिले के पीपासर गांव में हुआ था। पीपासर गांव में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि वर्तमान में सर्वाधिक विधानसभा सीटें किस जिले में है? जो सर्वाधिक विधानसभा सीटें हैं प्रेजेंट टाइम में वो है जयपुर जिले में। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है, ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। और राजस्थान में जो विधानसभा की सीटें हैं वो है दो सौ। यहीं पर आपको बता देता हूँ जो लोकसभा है राजस्थान में पच्चीस सीटें हैं लोकसभा की, और राज्यसभा है राज्यसभा की दस सीटें हैं राजस्थान में। राजस्थान पुलिस एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको ये ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है कि सर्वाधिक दूध देने वाली गाय की नस्ल कौन सी है? तो दोस्तों सर्वाधिक जो दूध देती है वो है गाय की नस्ल राठी। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। मैंने आपको बताया राजस्थान की कामधेनु कहते हैं इसको, और इसका जो प्रजनन केंद्र है वो है नोहर हनुमानगढ़ में स्थित। ये मित्रों गंगानगर, बीकानेर और हनुमानगढ़ इन जिलों में पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में कपिल मुनि का मेला कोलायत में कब बढ़ता है? बताइए दोस्तों, बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा जाता है। ये जो कपिल मुनि का मेला है ये कहाँ पर बढ़ता है? तो याद रखना कोलायत में बढ़ता है। ये कब बढ़ता है? कार्तिक पूर्णिमा को। तो यहाँ पर दोस्तों क्या क्या कि बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, कैसे कपिल मुनि का मेला, कैसे कोलायत, कैसे कार्तिक पूर्णिमा को ये बढ़ता है। ये जो कपिल मुनि है मित्रों, ये सांख्य दर्शन के प्रणेता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, सांख्य दर्शन के प्रणेता कौन है? कपिल मुनि। जैसे योग दर्शन के पतंजलि है, उसी तरह सांख्य दर्शन के कौन है? कपिल मुनि है। और ये जो जंगल प्रदेश है इसका जो सबसे बड़ा मेला है ये कपिल मुनि का मेला सबसे बड़ा मेला है। अगला क्वेश्चन है कि मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ रूप मंडन का संबंध है। तो दोस्तों ये जो रूप मंडन है इसका संबंध है वास्तुकला से। किससे? वास्तुकला से। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए छब्बीसवां क्वेश्चन है कि तराइन का मैदान वर्तमान में कहां पर स्थित है? ये जो तराइन का मैदान है यहाँ पर तीन युद्ध हुए थे, फर्स्ट और सेकंड मुख्य युद्ध माने जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये तराइन का मैदान करनाल हरियाणा में स्थित है। इसका सी ऑप्शन राइट है। तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, किन किन के मध्य? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य हुआ था। इसमें पृथ्वीराज चौहान तृतीय विजेता रहते हैं। और दूसरा युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, किन के मध्य? मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य। इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान तृतीय हार जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस नस्ल की गाय के बैल सबसे मजबूत होते हैं? बताइए दोस्तों, किसानों के लिए सबसे ज्यादा काम में लिए जाने वाले बैल है वो है नागौरी नस्ल के बैल। इसका सी ऑप्शन राइट है। नागौरी नस्ल के बैल नागौर में ज्यादातर देखने को मिलते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि राताडूंगा स्थान का संबंध किस संप्रदाय से है? तो दोस्तों इस स्थान का संबंध है नाथ संप्रदाय से। किस संप्रदाय से? नाथ संप्रदाय से। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। ये जो नाथ संप्रदाय है इसकी बात करें जो मुख्य पीठ है कहां पर स्थित है? मुख्य पीठ है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, महामंदिर जोधपुर में स्थित है।
कहां पर स्थित है? महामंदिर जोधपुर में। और इसका जो निर्माण करवाया था वो करवाया था महाराजा मान सिंह राठौड़ ने करवाया था, तो ये आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितने हैं? आसान क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है। जो राजस्थान का जनसंख्या घनत्व है वो है 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। कितना है? 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यहाँ पर आपको याद रखना है जो राजस्थान का जनसंख्या घनत्व 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, इसमें पूछा जाता है कि राजस्थान के कौन से जिले का सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है, तो आपको याद रखना है जयपुर का सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व है। कितने है? पाँच सौ पिचानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, पाँच सौ पिचानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और सबसे कम किसका है? यह है जैसलमेर का। ये तीनों फैक्ट आपको याद होने चाहिए। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अच्छी तरह से ये फैक्ट आपको याद रहने चाहिए। जैसलमेर है, इसका जनसंख्या घनत्व है सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, तो ये आपको याद रहना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि दारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? बताइए दोस्तों, ये जो दारी संस्कार है यह राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? तो ये प्रचलित है सहरिया जनजाति में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि पशु गणना कितने सालों के अंतराल के बाद में की जाती है? पशु गणना कितने सालों के अंतराल के बाद में की जाती है? पांच साल के अंतराल के बाद में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है कि भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? तो दोस्तों ये जो छेड़ा फाड़ना की प्रथा है यह है तलाक। भीलों में तलाक छेड़ा फाड़ना की प्रथा को कहते हैं। इसका ए ऑप्शन राइट है। तैतीसवां क्वेश्चन है कि दक्षिणी राजस्थान के जनजातियों में बड़ालिया का क्या अर्थ है? यह भी क्वेश्चन राजस्थान पुलिस एग्जाम में पूछा गया है। जो दक्षिणी राजस्थान में जनजातियां हैं इसमें बड़ालिया का अर्थ होता है मित्रों दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला, बिचौलिया कह सकते हैं। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए चौंतीसवां क्वेश्चन है, आबू पर्वत के पूर्व में फैली पहाड़ियों में बाखर पट्टा कहे जाने वाले क्षेत्र में कौन सी जनजाति निवास करती है? बताइए दोस्तों, ये जो आबू पर्वत है इसके पूर्व में फैली हुई पहाड़ियां हैं जिसे कहते हैं बाखर पट्टा, यहाँ पर जो जनजाति निवास करती है उसका नाम है गरासिया जनजाति। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है।
चलिए पैंतीसवां क्वेश्चन है कि राजस्थान की साक्षरता दर कितनी है? राजस्थान की साक्षरता दर कितनी है? बहुत बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखना राजस्थान की साक्षरता दर है छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। उन्यासी पॉइंट दो प्रतिशत राजस्थान में पुरुष साक्षरता प्रतिशत है। और बात करें बावन पॉइंट एक प्रतिशत राजस्थान में महिला साक्षरता प्रतिशत है। ये आपको याद रहना चाहिए। क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान के किस जिले की साक्षरता सर्वाधिक है, तो याद रखना राजस्थान में कोटा जो जिला है इसकी साक्षरता सर्वाधिक है। कितनी है? छिहत्तर पॉइंट छह प्रतिशत, यानी कि समथिंग सत्तर प्रतिशत कोटा की साक्षरता है। और सबसे कम किसकी है? तो जालोर की है। जालोर की है चौपन पॉइंट नौ प्रतिशत, यानी कि लगभग पचपन प्रतिशत साक्षरता जालोर जिले की है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान का वेलोर किस दुर्ग को कहा जाता है? तो राजस्थान का वेलोर कहा जाता है भैंसरोडगढ़ दुर्ग को। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है सीकर किस संभाग के अंतर्गत आता है? सीकर किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, बहुत बार ये क्वेश्चन मैंने एग्जाम्स में देखा है, तो याद रखना ये जो सीकर है मित्रों ये जयपुर संभाग में आता है। तो सभी संभाग में कौन कौन से जिले आते हैं ये आपको याद होना चाहिए। यहाँ पर आपको मैं ट्रिक बताता हूँ, आपको पहले भी बताई है, जदो असी झुंझुनू गए, ये ट्रिक है, इससे आप याद रख सकते हैं। जदों असी झुंझुनू गए, जैसे यहाँ पर याद रखना है जयपुर संभाग है, दो से दौसा, ए से अलवर, सी से सीकर, जू से झुंझुनू, तो ये पांच जिले जयपुर संभाग के अंतर्गत आते हैं, ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्य स्तरीय पशु मेलों की राजस्थान में कितनी संख्या है? ये जो राज्य स्तरीय पशु मेले हैं इनकी संख्या राजस्थान में है दस। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है, ये आपको ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि राज्य स्तरीय पशु मेले राजस्थान के किस जिले में सर्वाधिक आयोजित किए जाते हैं? ये आपको ध्यान रहना चाहिए, नागौर में सर्वाधिक आयोजित होते हैं राज्य स्तरीय पशु मेले। तो ये दोनों क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे गए, तो आपको याद रहने चाहिए। तो दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करें अपने मित्रों के साथ ताकि उन्हें भी फायदा मिल सके। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक भी जरूर करें। अगला क्वेश्चन देखिए, गोमती सागर पशु मेला कहां पर आयोजित किया जाता है? तो ये आयोजित किया जाता है झालावाड़ में। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है।
चालीसवां क्वेश्चन है, कपड़े पर चित्र बनाकर लोक देवता का जीवन चरित्र प्रस्तुत किया जाता है, यह कला कौन सी है? बताइए दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि कपड़े पर चित्र बनाकर लोक देवता का चित, जीवन चरित्र प्रस्तुत करना, यह कला कहलाती है फड़ कला। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अजमेरी रेंडा गाय किस नस्ल का अन्य नाम है? कई बार दोस्तों इनको अलग अलग भी कहा जाता है, अजमेरी भी अलग कहा जाता है और रेंडा ये अलग अलग कहा जाता है। तो आपको ध्यान रखना है ये जो अजमेरी रेंडा है ये गिर गाय का अन्य नाम है, ये आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। ये दोस्तों जो गिर है, गिर वन गुजरात में इस गिर गाय का मूल स्थान है। ये राजस्थान में बात करें तो अजमेर, भीलवाड़ा, पाली, चित्तौड़गढ़ यहाँ पर मुख्यतः पाई जाती है। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि गिर गाय प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? ये दोस्तों बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। गिर गाय प्रजनन केंद्र स्थित है मित्रों, एक तो है डग झालावाड़ में और दूसरा है रामसर अजमेर में। ये ध्यान रखना, डग झालावाड़ में और रामसर अजमेर में गिर गाय प्रजनन केंद्र स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बलदेव पशु मेला का आयोजन किस जिले में किया जाता है? बलदेव पशु मेला का आयोजन किया जाता है नागौर जिले में। इसका सी ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिला आयोजना समितियों का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? ये जो जिला आयोजना समितियां हैं मित्रों, इसका गठन जिला प्रमुख की अध्यक्षता में किया गया है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री राजश्री योजना के अंतर्गत बालिका जन्म पर कितनी राशि दी जाने का प्रावधान है? तो जब बालिका का जन्म होता है मित्रों, उस समय राशि दी जाती है पच्चीस सौ रुपये, ढाई हजार रुपये। इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। दोस्तों मुख्यमंत्री राजश्री योजना के अंतर्गत जो टोटल राशि दी जाती है वो दी जाती है पचास हजार रुपये। कितने रुपए? पचास हजार रुपये। और ये टोटल जो राशि है ये छह किस्तों में दी, दी, दी जाती है। कितनी किस्तों में? छह किस्तों में। तो ये आपको ध्यान रखना है, कुल राशि पचास हजार छह किस्तों में प्रदान की जाती है। ये जो फर्स्ट किस्त है इसमें पच्चीस सौ रुपये बालिका जन्म पर दिए जाते हैं। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, रामदेवरा का प्राचीन नाम क्या था? तो ये क्वेश्चन जेल प्रहरी एग्जाम में पूछा गया है। रामदेवरा का प्राचीन नाम था रुणेचा। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन राइट है। तो दोस्तों ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट 45 क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इन 45 क्वेश्चनों में से आपके कुल कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं यह वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यहाँ पर आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा और राजस्थान पुलिस एग्जाम से रिलेटिव आपकी कैसी तैयारी चल रही है वो भी आपको पता चल जाएगा। साथ ही दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया टेलीग्राम चैनल का, उसे जरूर ज्वाइन करें।
और मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम आईडी के माध्यम से भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं जो लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था उसके बारे में। लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये जो माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर है ये जैन मंदिर कला हेतु फेमस है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट था। तो आप सभी ने इस क्वेश्चन का जवाब राइट दिया और आपको पुनः कहता हूं कि क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करो। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का क्वेश्चन है आपके सामने कि मथानिया सौर ऊर्जा परियोजना किस जिले में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने नागौर, बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जवाब आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दें और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।